ये है सबसे best sports racing bike TVS Apache RTR 160 2V single channel ABS with matte blue colour के साथ, दो वेरिएंट और पांच कलर ऑप्शन के साथ आती है। इसमें क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, ऑन रोड कीमत कितनी है, अगर आप इसको फाइनेंस कराते हैं तो इसके लिए आपको कम से कम कितनी डाउन पेमेंट देनी पड़ेगी, एक साल से तीन साल तक की कितनी ईएमआई आएंगी, जानते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले फ्रंट लुक की बात करते हैं तो इसके वाइजर के ऊपर आपको एक ब्लैक कलर का विंड सील ग्लास मिल जाता है। साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसका जो वाइजर है वो आपको मैट ब्लू कलर का मिल जाता है। यहाँ पर आपको नॉन फ्लेक्सिबल हेलोजन इंडिकेटर मिल जाते हैं। हेडलाइट की बात करें तो ऊपर की साइड में आपको जो है डे टाइम रनिंग के लिए जो है डीआरएल मिल जाते हैं एलईडी के। यहाँ पर आपको TVS की बैजिंग और हेलोजन हेडलाइट मिल जाती है। इसके फ्रंट वाले मडगार्ड के ऊपर आपको ग्राफिक्स की स्ट्रिप मिल जाती है जो कि तीन कलर ऑप्शन के साथ दी गई है। इसका जो मडगार्ड है वो आपको डुअल टोन कलर का मिलता है जिसके ऊपर एबीएस की बैजिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको 270 mm डायमीटर की डिस्क मिल जाती है एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम के साथ में और 90 90 17 के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और 17 इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और एलॉय व्हील के ऊपर आपको TVS रेसिंग की बैजिंग मिल जाती है स्टिकर के रूप में और telescopic fork with hydraulic damper type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। मीटर कंसोल एरिया की बात करें तो नीचे की साइड में RTR 160 की बैजिंग मिल जाती है और यहाँ पर आपको डिजिटल और एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल मिलता है। यहाँ पर आपको आरपीएम का मीटर दिया गया है। यहाँ पर आपको engine malfunction, low fuel warning, service due indicator, battery warning, ABS warning की इंडिकेशन मिलती है। दूसरी साइड में आपको गियर की न्यूट्रल इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल इंडिकेशन, डिस्प्ले में आपको जो है किलोमीटर पर आवर स्पीड की रीडिंग और यहाँ पर आपको किलोमीटर की रीडिंग और यहाँ पर डिजिटल क्लॉक और यहाँ पर आपको जो है फ्यूल की रीडिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर को एडजस्ट करने के लिए दो बटन मिल जाती हैं। यहाँ से आप इसकी जो है स्पीड और किलोमीटर की रीडिंग को देख सकते हैं। दोस्तों इसकी जो हैंडल बार रॉड है वो आपको ब्लैक कलर के साथ मिलती है और इसके साइड व्यू मिरर हैं वो भी काफ़ी यूनिक डिजाइन में दिए गए हैं। और स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आपको low beam, high beam, passing switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिलता है। इसके दूसरी साइड में आपको इंजन किल का स्विच और सेल्फ का स्विच मिल जाता है। इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको जो है थोड़ी सी कार्बन की फिनिश मिल जाती है। यहाँ पर आपको थ्री कलर के यहाँ पर आपको ग्राफिक्स की स्ट्रिप मिल जाती है। बारह लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है और फ्यूल टैंक काउल के ऊपर आपको जो है रेसिंग की यहाँ पर आपको बैजिंग मिल जाती है थ्री के साथ में और ग्राफिक्स की जो डिजाइन है वो काफ़ी यूनिक दी गई है इस बाइक में। और साइड पैनल के ऊपर आपको जो है थोड़ी सी कार्बन फिनिशिंग के साथ में apache का एक स्टिकर मिल जाता है। इंजन के ऊपर आपको TVS की बैजिंग मिल जाती है। इंजन काउल के ऊपर आपको TVS रेसिंग की बैजिंग मिल जाती है। इसका जो इंजन काउल है वो आपको डुअल टोन कलर का दिया गया है, जहाँ पर आपको एक क्रैश गार्ड और डुअल हॉर्न मिल जाते हैं। इंजन के हेड के ऊपर एक स्पार्क प्लग दिया गया है। इंजन और पावर की बात करें तो इसमें 159.7 cc air cooled four stroke two valve BS six engine मिलता है जो देता है 15.53 पीएस की पावर 8400 आरपीएम पर और 13.9 एनएम का टॉर्क पैदा करता है 7000 आरपीएम पर।
इसमें मिलता है फाइव स्पीड गियर बॉक्स। इसका कर्व वेट 140 केजी और यहाँ पर राइडर के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट और एक ब्रेक पैड दिया गया जो कि एल्यूमिनियम का है। और इसका जो एग्जॉस्ट है उसके ऊपर एक मेटल की क्रोम की लंबी सी प्लेट मिल जाती है जो कि इसके लुक को काफ़ी इनहेंस करती है। इसके रियर में M I G monotube inverted gas filled shocks with spring at suspension मिलते हैं, जिसको आप अपनी वेट और डिमांड के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। इसके रियर में 110 80 17 के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। इसकी सीट काउल के ऊपर आपको RTR 160 का स्टिकर मिल जाता है रेड और व्हाइट कलर के साथ में। नीचे भी आपको ग्राफिक्स की स्ट्रिप मिल जाती है और यहाँ पर थोड़ी सी कार्बन फिनिशिंग दी गई है पीछे की साइड में। इसकी सीट क्वालिटी की बात करें तो इसकी जो कुशनिंग है वो काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी अच्छे मटेरियल की इसमें यूज की गई है। इसकी रियर सेक्शन की बात करें तो इसमें आपको स्प्लिट टाइप के ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं जो कि काफ़ी कंफर्टेबल हैं पीछे वाले प्लेन के लिए। यहाँ पर आपको थोड़ी सी ग्राफिक्स की स्ट्रिप और इसकी जो टेल लाइट है वो आपको एलईडी के कॉम्बिनेशन के साथ मिलती है, जो कि थोड़ी सी शार्प और थोड़ी सी रेड कलर के कॉम्बिनेशन में दी गई है। इसके जो इंडिकेटर हैं वो भी आपको हेलोजन में मिलते हैं। नीचे आपको रिफ्लेक्टर दिया गया है। ओवरऑल इसका जो पीछे का लुक है वो काफ़ी शानदार मिल जाता है। दूसरी साइड से देखें तो यहाँ भी आपको सेम स्टिकर और सेम ग्राफिक्स इसके दूसरी साइड में भी आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसा कि यहाँ से आप इसके फ्यूल टैंक के काउल के ऊपर देख सकते हैं, यहाँ भी आपको डुअल टोन कलर में स्टिकर दिए गए हैं। और रियर के साइड में चलें तो यहाँ पर एक कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड दिया गया, ओपन चेन सेट कवर मिल जाता है फाइबर बॉडी के साथ में, एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाते हैं पिलियन और राइडर के लिए। इंजन काउल के ऊपर आपको RTFI की बैजिंग मिल जाती है, TVS रेसिंग का स्टिकर दिया गया है। इसके माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 45 किलोमीटर प्रति लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाता है अगर आप इस बाइक को इकोनॉमी जोन में चलाते हैं। यहाँ पर आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिल जाता है। अगर आप इसकी आरपीएम को कम और ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप इसके बोल्ट को थोड़ा सा लूज कर सकते हैं और टाइट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको apache का स्टिकर और यहाँ पर राइडर के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया और इसमें आपको पांच गियर का मैनुअल सेटअप मिल जाता है। जैसा कि यहाँ से आप इसके पांच गियर की ब्रांडिंग को देख सकते हैं। इसमें आपको 180 mm की हाई ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। इस बाइक में साइड स्टैंड और मैन स्टैंड भी मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके प्राइस की। TVS Apache RTR 160 2V single channel ABS की एक्स शोरूम कीमत है एक लाख आठ हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये और इसकी ऑन रोड कीमत है एक लाख तीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर रुपये। अगर आप इसको फाइनेंस कराते हैं तो इसके लिए आपको उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये की डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। अगर आप इसको 12 महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं तो दस हज़ार बयासी रुपये की ईएमआई आएगी। 18 महीने की जो किस्त है वो सात हज़ार एक सौ बारह की आएगी। 24 महीने की जो किस्त है वो पाँच हज़ार छः सौ छत्तीस की आएगी। तीस महीने की जो किस्त है वो चार हज़ार सात सौ इकसठ की आएगी। अगर आप इसको छत्तीस महीने के लिए फाइनेंस कराते हैं तो चार हज़ार एक सौ बयासी रुपये की ईएमआई आएगी। ये लोन ईएमआई और प्राइस की जानकारी मैंने आपको बताई है SOUBHAGYA TVS N S two highway Mathura showroom की। अगर आप मथुरा आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।